यो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to the another episode of Palworld. तो यार लास्ट वाले एपिसोड के अंदर हम लोगों ने पकड़ा था ब्राउन चेरी, जो कि भाई 19 लेवल का है एंड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। आज तक हम लोगों ने जितने भी पैल्स पकड़े हैं ना इस गेम के अंदर, मतलब इस वाली सीरीज के अंदर सबसे ज़्यादा पावरफुल यही वाला पैल है, ठीक है। तो अगर इनके आप लोगों ने वो वाला एपिसोड मिस करा है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि पहले वो वाला एपिसोड जाके देखो, अगर देख रखा है देन इस वाले एपिसोड को कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो गाइस आज वाले एपिसोड के अंदर हमारा एक अल्टीमेट गोल रहेगा कि एक तो हम लोग पैन किंग को पकड़ ले या फिर हम लोग एक आजरोबी को पकड़ ले, ठीक है। दोनों भी एक बॉस पहले। यहाँ पे है एक पैन किंग जो कि पंद्रह लेवल का है और भाई साहब वो अकेला नहीं है, ठीक, उसके साथ पूरी की पूरी फौज है पैंगुलेट्स की और भाई वही काफ़ी गंदा पेलते हैं, ठीक है। पैंगुलेट तो कम पेलता है लेकिन उसके साथ जो फौज होती है ना उसकी पैंगुलेट की, वही काफ़ी गंदा वाला पेलती है, ठीक है। तो इसको या फिर इस अजोरूबी को कैच करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। ये पंद्रह लेवल का है, ये सत्रह लेवल की है, दोनों में से एक पैल को पकड़ेंगे। एंड साथ ही साथ हम लोगों ने जो ये ब्राउन चेरी पकड़ा है ना, इसको भी थोड़ा सा टेस्ट वगैरह करेंगे। रास्ते में जितने भी पैल्स हम लोगों को मिलेंगे सबको हम लोग पकड़ते हुए चलेंगे एंड साथ साथ इसको भी टेस्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले गाइज हम लोगों को थोड़ी सी अपग्रेडेशंस करनी पड़ेंगी ताकि हम लोग जाके पेन किंग को या फिर अपना जो ये है अजरोबी उसको पकड़ सके, ठीक है। तो थोड़ी सी प्रिपरेशन वगैरह करनी पड़ती है। एंड गाइज लास्ट वाले एपिसोड के अंदर मैंने एक ये भी बनाया था अपने लिए एक रेंच, एंड इस रेंच के अंदर ये देखो मैंने डाले थोड़े से विक्सिन, एंड ये विक्सिन देखो गाइज काफ़ी सारे यहाँ पे पैल्स पेयर प्रोड्यूस करते हैं, साथ साथ एरोज वगैरह प्रोड्यूस करते हैं। तो पैल्स पेयर का जो अपना काम है ना गाइज वो खत्म हो चुका है, ठीक है। पैल्स पेयर अभी मुझे मैन्युअली क्राफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, अपने जो विक्सिन है ना वो प्रोड्यूस करते हैं। एंड लास्ट वाले एपिसोड के अंदर मैंने यहाँ पे एक माइनिंग साइट भी बनाई थी एंड यहाँ पे अभी तक ज़ीरो काम हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एक रश आवर डाला था मैंने। हंग्री है क्या वो? वहाँ पे क्या फूड नहीं क्या? एक मिनट में चेक करता हूँ, क्या मेरे फीड बॉक्स में फूड नहीं है? है तो इसको भूख कैसे लगी है पगले को? तो गाइस क्यों ना मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे एक और रश आवर ला लिया जाए ताकि यहाँ पे हमारी जो स्टोन वाली दिक्कत है ना वो बिल्कुल से ख़त्म हो सके। अपना जो रश आवर है दोनों मिलके काफ़ी सारे स्टोन इकट्ठा करेंगे एंड अपने पास स्टोन की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। एंड उससे पहले ना गाइज मैं एक दो चीज़ें और करके देखना चाहता हूँ। टेक्नोलॉजी पॉइंट के अंदर जाने के बाद जो जो चीज़ें अनलॉक हुई ना वो सारी की सारी चीज़ें मैं बनाना चाहता हूँ, ठीक है। मेटल वाले मेटल वाले एक्स है यहाँ पे एंड स्टोन वाली पिकैक्स है, तो पिकैक्स की तो ज़रूरत हम लोगों को पड़ेगी ताकि हम लोग यहाँ पे पैल्डियम फ्रैगमेंट वो तोड़ सके, ठीक है। भले ही हमारा स्टोन का काम एंड लकड़ी का काम फिनिश हो चुका है, लेकिन हम लोगों को पैल्डियम फ्रैगमेंट भी चाहिए रहते हैं ना। लेकिन एक मिनट, आ, मेरे ख्याल से इसके अंदर इसके अंदर हम लोग बना सकते हैं।
स्टोन से बना सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये। मेटल पिकेक्स और मेटल एक्स बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं हम लोगों को, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों का जो काम है ना वो यहाँ पे ऑलमोस्ट हो चुका है। हम लोग यहाँ पे काफ़ी सारे लकड़ियाँ ले सकते हैं। हमारे जो एकता डियर है यहाँ पे लकड़ियाँ तोड़ता है एंड अपने जो रश आवर्स है ना वो यहाँ पे स्टोन तोड़ते हैं। तो हमारा वो स्टोन का एंड लकड़ियों का काम खत्म हो चुका है, ठीक है। एंड पैल्डियम फ्रैगमेंट अगर हम लोगों को चाहिए रहेंगे ना वो भी हम लोग यहाँ पे ऐसे बना सकते हैं, ठीक है, स्टोन का यूज़ करके। पांच स्टोन जाएंगे एंड एक पैल्डियम फ्रैगमेंट हम लोगों को मिलेगा, तो दिक्कत वाली बात नहीं यार। तो मेटल की स्टोन एक्स एंड पिकैक्स बनाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं हम लोगों को, समझ रहे हो ना। तो हो गाइज मैं ना यहाँ पे इस मैमरिस्ट के पास आया हूँ लैम्ब बॉल्स की खोज में, क्योंकि गाइज मुझे एक एग इंक्यूबेटर बनाना है, ठीक है। मेरे पास काफ़ी सारे अंडे पड़े हुए हैं एंड मुझे बनाना है एक एक इंक्यूबेटर, ताकि मैं काफ़ी सारे अंडे खोल के उसके अंदर से पैल्स निकाल सकूँ, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए मुझे ना क्लॉथ्स चाहिए काफ़ी सारे, एंड क्लॉथ्स तुम लोगों को पता है यार, उसके लिए काफ़ी सारा वूल चाहिए होता है। तो यहाँ पे एक लैम्बॉल है, लेकिन अपना जो ब्रॉन्चरी एक्वा है ना उसकी मैं फाइट लगवाना चाहता हूँ एकता डियर के साथ, लेकिन उससे पहले लैम्बॉल को फिनिश कर भाई, जा कर दे फिनिश इसको। ये पकड़, एग्रेसिव अटैक, एग्रेसिवली मार ब्रॉन्चेरी इसको, एक ही अटैक में गायब होने वाला है ये। <laughs> और मुझे थोड़ा सा मीट, थोड़ा सा वूल मिल रहा है, और साथ साथ आगे भी थोड़े से लैम्बॉल थे, मैंने जस्ट अभी देखे थे, ठीक है, वहाँ पे, तो उनको भी मार के काफ़ी सारे ये कलेक्ट कर लेता हूँ वूल। लेकिन ये ग्लोइंग पैल कहाँ पे भाई? ग्लोइंग पैल वाली आवाज़ आ रही है यहाँ पे कहीं पे। तो लकी पैल, ये देखो, ये जो पैंगुलेट है ये थोड़ा सा बड़ा है, तो क्यों ना इसको पकड़ लिया जाए। आजा चल ब्राउन चेयर एक्वा दिखा दे अपना कमाल, मार इसको, ये पकड़। अरे मारना भाई, थो, थोड़ा सा पागल है क्या? ओके, तो ब्रॉन्चेर एक्वा ने उसको एक फटका मारा एंड थोड़ा सा तो डैमेज पड़ा है उसको, ठीक है। एक और फटका। वैसे ये वाला पैंगुलेट काफ़ी तगड़ी फाइट दे रहा है यार ब्रॉन्चेर एक्वा को, और दे भी क्यों ना यार, ये थोड़ा सा एक मतलब एक लकी पैल है, और लकी पैल नॉर्मल पैल से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। ओके ओके, अभी आएगा कि ये आना तो चाहिए मेरे ख्याल से। आजा आजा, अरे आजा ना नुबड़े, आजा। भाई ये काफ़ी समय लग रहा है इसकी भैंस की टांग। ये पकड़, अब आएगा। <laughs> यहाँ पे पैल्डियम फ्रैगमेंट उठा लेता हूँ ना। भाई ये नुबड़ा यार, एक नंबर का नुबड़ा ये साला। <laughs> भाई मैमोरिस्ट यहाँ पे क्या कर रहा है? लकी पैल देखा, इसका एक पैसिव के लिए लकी है, तो ये थोड़ा सा पावरफुल है। भाई मैमोरिस्ट यहाँ पे क्यों आ गया भाई? इसको गलती से भी अगर हाथ भी लगाए ना तो भाई ये लपेट देगा मुझे एक ही फटके में। ओके, यहाँ पे एक फोकट का मुझे वूल मिला है, और जा भाई ब्रॉन्चेरी एक्वा, मार इसको, इस नुबड़े को मार। <laughs> वो भाई साहब एक ही फटके में गायब कर दिया अभी इसको। और इसको देखो कितनी चुल मच रही नहीं। ओ भाई साहब ये ये ग्लिच है क्या?
ये खा। अरे <laughs> जमीन के अंदर घुसा पड़ा है भाई ये वाला लैम्ब बॉल, जमीन के अंदर घुस के मार रहा है भाई। अरे आ गया बाहर, बाहर आ गया भाई ये। <laughs> पानी के अंदर बह गए लेकिन। <laughs> ठीक है भाई, मार इसको मार भाई। ये ना थोड़ा सा पागल है यार ब्रॉन्चेरी एक्वा, मुझे इस पे ना बिल्कुल भरोसा नहीं है भाई। ये देखो ये मुंह देख रहा है भाई मेरा, मारने का छोड़ के ये मेरा मुंह देख रहा है भाई। जब तू जा भाई नाइट विंग, तू जा इसको मार। देखो अपना नाइट विंग काफी प्यारा है यार उस ब्राउन चेरी एक्वा से। ब्राउन चेरी एक्वा पावरफुल है लेकिन उसके अंदर काफी घमंड है यार, क्योंकि वो मार ही नहीं रहा साला मेरे अपोनेंट को। चलो गाइस, तो मैंने यहाँ पे काफी सारे लैम्ब बॉल को मारा है एंड मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं 26 वूल्स एंड इतने वूल में मेरा काम बन जाएगा आई गेस. 5 क्लॉथ तो मैं बना सकता हूँ इतने वूल के अंदर। तो गाइज अगर मुझे एक इंक्यूबेटर बनाना है उसके लिए चाहिए काफ़ी सारा स्टोन एंड क्लॉथ्स। तो यहाँ पे थोड़े से स्टोन है जो कि अपने रश आवर ने तोड़े, ठीक है। वो वहाँ पे स्टोन पिट से स्टोन तोड़ने का छोड़ के यहाँ पे इन पत्थरों को तोड़ रहा है भाई नूबड़ा कहीं का। चलो तो एक इंक्यूबेटर बनाने के लिए स्टोन तो आ चुका है मेरे पास, बस क्लॉथ चाहिए मुझे। तो यहाँ से मैं जितने भी क्लॉथ मेरे से बनते हैं ना सारे के सारे बना लेता हूँ। 15 क्लॉथ में बना सकता हूँ अभी तो बना लेता हूँ, दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके पैल के अंदर ही है और ये रहा एक इंक्यूबेटर, इसको बनाएंगे जस्ट इसके बाजू में। अरे नहीं, इस स्टैचू के पास बनाते हैं यार, जस्ट इस तरह से। और इसको बनाने में 25 सेकंड्स लग रहे हैं। चलो गाइस, तो आपने जो यहाँ पे एक इंक्यूबेटर है वो बन के रेडी है और इसके अंदर मैं सबसे पहले अंडे डालूंगा मेरे पास जितने भी उतने। तो ये एक इलेक्ट्रिक टाइप का अंडा है मेरे ख्याल से, इसके लिए 13 सेकंड्स लग रहे हैं, क्यों? तो गाइस सेटिंग के अंदर जाके ना मैंने एक चीज़ छेड़ी है। पहले जो एक इंक्यूबेट करने के लिए टाइम लगता था ना वो काफ़ी ज़्यादा होता था, और अभी बस अंडा डालो और फटाक से इंक्यूबेट हो जाते हैं। और मुझे मिले है डाजी एक लेवल की। <laughs> चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, डाजी भी ठीक ठाक है। और यहाँ पे एक और अंडा डालता हूँ और ये देखो इंस्टेंटली यहाँ से बच्चा निकलेगा <laughs> अंडे के अंदर से। इस बार क्या मिला है, क्या नाम है इसका, फ्लॉपी। सारे के सारे यूनिक पैल यार, अभी तक मेरे पास ये पैल्स नहीं थे। और मेरे पास ये अंडा नॉर्मल शायद, हाँ। और थोड़े से अंडे चेस्ट के अंदर मैंने रखे हुए थे तो सारे के सारे लेके आता हूँ। चलो तो गाइस मेरे पास और 3 अंडे आ चुके हैं एंड तीनों के तीनों अंडों को है ना एक बारी इंक्यूबेट करके देखता हूँ भाई, क्या पता काफ़ी तगड़ी वाली चीज़ मिल जाए मुझे। मैल पाका नहीं चाहिए यार, और कोई अच्छे खासे पैसे स्किल्स वाला ही मिल जाता। फ्लेम बेल नहीं चाहिए ये भी भाई। ये कितनी घटिया चीज़ें मिल रही है यार, मतलब कितने घटिया प्यास मिल रहे हैं यार इन अंडों के अंदर से। एक था डेर मिला एक शायद। चलो इस वाले को भी खोलते हैं। ओ भाई साहब डम मड, ये काफ़ी अच्छी चीज़ मिली हम लोगों को, ठीक है। तो डम मड हमारे काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है, ताकि गाइज हमारे जो डम मड होता है ना वो लेवल 3 की काइंडलिंग माइनिंग करता है, ठीक है। तो हमारे पत्थर तोड़ने में भाई साहब ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं अपनी। ये रहा अपना डम मड एंड ये करता है माइनिंग लेवल 2 की, मुझे लगा लेवल 3 की करता है, लेकिन स्टिल काफ़ी अच्छी चीज़ है यार। तो इसको हम लोग रखते हैं इसके बदले में, ठीक है। और इसको भी रख ही लेते हैं यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों मिलके अभी यहाँ पे माइनिंग करेंगे एंड हमारा जो पत्थर का काम है ना वो तो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, ठीक है। हम हमें पत्थर तोड़ने के लिए जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमारे दो पैल्स मिलके यहाँ पे माइनिंग करेंगे काफ़ी तगड़ी वाली। कहाँ पे चला गया वो नुबड़ा, वो देखो अपना रश आवर वहाँ पे मा, माइनिंग कर रहा है, मतलब पत्थर तोड़ रहा है। एंड अपना जो डम है ना, ये क्या कर रहा है भाई, तू थोड़ा सा पागल है क्या, तू क्या कर रहा है फार्म के अंदर? देखो यार सत्रह पैस पर मिले मुझे यहाँ से एंड सोलह एरोज। भाई तू यहाँ पे क्या कर रहा है यार, इसको उठा के ना माइनिंग करने के लिए भेज देता हूँ साले को। माइनिंग कर यार, ब्रीडिंग नहीं करनी तेरे को, तेरे को माइनिंग करनी, जा यहाँ पे माइनिंग कर। ऐसे भाई माइनिंग करनी क्या यार। और ये देखो काफ़ी फास्ट फास्ट माइनिंग कर रहा है भाई, और काफ़ी फास्ट फास्ट हम लोग को स्टोन भी मिलने वाला है अभी यहाँ पे। वैसे मेरा लेवल अप हो चुका है एंड लेवल अप होने के बाद मैं अपने स्टैट पॉइंट को इनहेंस कर सकता हूँ, तो क्यों ना स्टेमिना बढ़ा ले जाए ना, हेल्थ काफ़ी ज़रूरी है भाई, हेल्थ बढ़ाती है, ठीक है। तो गाइस लेवल बारह का होने के बाद मेरे पास एक आर्मर अनलॉक हुआ है एंड इसको मैं बिल्ड करना चाहता हूँ, ठीक है, मतलब क्राफ्ट करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मुझे चाहिए हाई क्वालिटी वर्क बेंच। ये रहा high quality work bench and इसको अगर मुझे बनाना है तो उसके लिए इंगोट चाहिए रहेगा, और इंगोट मिलता है हम लोगों को आयरन ओर से। जब हम लोग आयरन ओर को स्मेल्ट करते हैं फर्नेस के अंदर, तब हम लोगों को मिलता है आयरन ओर एंड आयरन मतलब आयरन इंगोट। एंड अगर आए आयरन इंगोट हम लोगों को बनाना है तो फर्नेस चाहिए रहेगा, और उसके लिए हम लोगों को सबसे पहले फर्नेस बनाना पड़ेगा, और फर्नेस बनाने के लिए हम लोगों को चाहिए स्टोन, और स्टोन हमारे पास काफ़ी कम है यार, टोटल चालीस स्टोन चाहिए मुझे। वैसे मेरा यहाँ पे ओ भाई साहब ये देखो कितने फास्ट फास्ट माइनिंग कर रहे हो भाई, थर्टी फाइव स्टोन तो इसने ऐसे ही कलेक्ट कर ली यार। तो रश आवर को मुझे लगता है कि निकालना पड़ेगा अभी मुझे, अपना जो रश आवर है ना उसको मुझे अपने बेस के ऊपर से निकालना पड़ेगा, क्योंकि अपने माइनिंग का काम तो ये डमर कर ही रहा है। और यहाँ पे और थोड़ा सा स्टोन है, ठीक है। और गाइस तुम लोग देख सकते हो नाइट विंग अभी यहाँ पे कहीं पे भी घूम रहा है, जब हम लोगों को चाहिए नहीं था भाई साहब, पूरा डेढ़ घंटा मैंने उसको ढूंढा था नाइट विंग को, तब जाके मुझे मिला था। और ये देखो अभी ऐसे ही घूम रहा है भाई, <laughs> मतलब गजब है यार। और हाँ मैं फर्नेस बनाना चाहता था, एक स्टोन कम पड़ रहा है भाई, कितनी घटिया चीज़ है यार ये। <laughs> चलो ठीक है भाई, आ, स्टोन का काम हो चुका है एंड अभी हम लोग अपने फर्नेस को बनाते हैं यहाँ पे इसके बाजू में। आ, चलो भाई फर्नेस यहाँ पे अपना बन के रेडी है एंड मैं अभी कितने और बना सकता हूँ, सिर्फ आठ। क्या यहाँ पे मैंने अपना फायर पैल डाला है ना, ये कितने लेवल की काइंडलिंग करता है भाई, मतलब जलाने का काम कितने लेवल का करता है ये मैं एक बार देख लेता हूँ। एंड ये जलाने का काम करता है लेवल वन का, लेकिन मेरे पास एक और फायर पैल आ चुका है, ये कितने लेवल का जलाने का काम करता है, ये भी लेवल वन का ही करता है। चलो ठीक है भाई, तो वहाँ पे मैंने थोड़े से आयरन ओर बनाने के लिए रखे हैं ताकि मैं यहाँ पे हाई क्वालिटी वर्क बेंच बना सकूँ। उसके लिए चाहिए मुझे पंद्रह आयरन इंगोट।
हाँ तो मुझे चाहिए पंद्रह आयरन ओर, और आयरन ओर मुझे कहाँ पे मिलेगा मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं यार, तो मुझे ढूंढने के लिए जाना पड़ेगा मुझे लग रहा है। ओके तो कहते अपना जो मेमोरिस्ट है ना उससे के बाजू में यहाँ पे एक आयरन वाला सीन पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे और तोड़ लेता हूँ यार मैं। चलो गाइस, तो मैंने यहाँ पे काफ़ी सारा आयरन ओर तोड़ लिया है, लेकिन गाइस सीन ऐसा है ना कि मेरी जो इन्वेंट्री है ना वो फुल हो चुकी है एंड मैंने अभी जस्ट चेक करा है, फेंकने लायक एक भी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो कुछ भी नहीं फेंकेंगे और चलते हुए ऐसे धीरे धीरे जाएंगे अपने बेस के ऊपर, क्या ही कर सकते हैं। और हम लोग ये देखो यहाँ पे एक और नाइट विंग है भाई साहब, मतलब देख रहे हो कितना घटिया लक है मेरा, जब चाहिए होता है तब तो गेम नहीं देती और जब नहीं चाहिए भाई देखो यहाँ पे ऐसे खुले में घूम रहा है। वेल, तो गाइस मैंने जितने भी और तोड़ के लाए थे ना सारे के सारे यहाँ पे स्मेल्ट होने के लिए लगा देता हूँ। टोटल ग्यारह और है, सारे के सारे लगा दिए मैंने यहाँ पे। और मेरे पास फिलहाल के लिए आठ आयरन इंगोट है, तो आठ आयरन इंगोट में मेरे ख्याल से नहीं बनने वाली high quality work bench. Nail भी चाहिए मुझे, और नेल मुझे सबसे पहले अनलॉक करने पड़ेंगे यहाँ से। नेल है यहाँ पे, इसको अनलॉक करा, और इसको बनाने के लिए क्या चाहिए, इसके लिए भी आयरन इंगोट चाहिए भाई। और कितने नेल चाहिए हम लोगों को अगर वो वाली वर्क बेंच बनानी है तो दस नेल। तो भाई सब काफ़ी सारा आयरन इंगोट हम लोगों को लगने वाला है यहाँ पे। तो बिल्कुल भी देरी ना करते हुए मैं वापस जाता हूँ एंड कैसे तो थोड़ा सा और आयरन इंगोट लेके आता हूँ, ठीक है, जब तक यहाँ पे अपने आयरन ओर जो है ना वो स्मेल्ट हो रहे हैं तब तक। ओ भाई साहब मेरे बेस के पास ही यहाँ पे एक आयरन ओर है यार, अच्छी चीज़ है भाई, इसको भी तोड़ लेता हूँ फटाफट से। और हाँ गाइज एक और चीज़, मैं यहाँ पे जितने भी आयरन ओर वगैरह तोड़ रहा हूँ ना, ये यहाँ पे वापस से उग जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मतलब पूरा पूरा पत्थर अगर मैंने तोड़ दिया ना, ये यहाँ पे पत्थर वापस से उग जाएगा फिर भी। और भाई बुरी चीज़ तो यह है कि मेरा वेपन यहाँ पे टूट चुका है, तो थोड़ा सा और धीरे धीरे काम यहाँ पे होगा अभी। चलो पूरा का पूरा पत्थर टूट गया है एंड मेरे पास आ चुके हैं टोटल ट्वेंटी और। तो वहाँ पे जाके अपने स्मेल्टर के अंदर उसको स्मेल्ट कर लेता हूँ। और ये देखो नसीब हो तो ऐसा भाई, कितने नाइट हुई है यहाँ पे, और जब चाहिए होता है तब एक भी नहीं मिलता भाई। ओके तो यहाँ पे ग्यारह इंगोट बन के रेडी है, और और थोड़े से इंगोट यहाँ पे बनाने के लिए रखता हूँ, जितने भी बनते हैं उतने। और क्या अभी मेरे पास टोटल सामान है, नेल्स चाहिए मुझे, और नेल्स बना सकता हूँ मैं इस वाले वर्क बेंच के ऊपर। मुझे चाहिए टोटल टोटल दस नेल्स चाहिए मुझे। और यहाँ से मैं एक दो तीन चार पाँच अगर ऐसे करूँगा ना तो दस नेल यहाँ पे बनेंगे, मतलब समझ रहे हो ना, एक आयरन इंगोट से दो नेल्स बनते हैं और पाँच बनाऊंगा तो दस बनेंगे। और इतने ही नेल्स से हम लोग अपना एक हाई क्वालिटी वर्क बेंच बना सकते हैं। ओके तो दस नेल्स यहाँ पे बन के रेडी है। एंड यहाँ पे कितने इंगोट बने हैं, पाँच इंगोट, चलो इनफ है। और अभी मेरे ख्याल से अभी अपनी हाई क्वालिटी वर्क बेंच बन सकती है, ठीक है। इसको यहाँ पे मैं ऐसे बना लेता हूँ, और पुरानी वाली तोड़ दूँ क्या?
एक मिनट, इसके अंदर क्या क्या बनता है एक मिनट ये देखते हैं। लेकिन वही तो सबसे पहले इसको बिल्ड करना पड़ेगा। तो हो गाइस अपनी हाई क्वालिटी वर्क बेंच बन के रेडी है। इसके अंदर देखते हैं हम लोग क्या क्या बना सकते हैं। तो सारी की सारी चीज़ें हम लोग इसके अंदर भी बना सकते हैं, जो चीज़ें हम लोग इस वाले वर्क बेंच के अंदर बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसको फटाक से तोड़ देते हैं, ठीक है। और इसके अंदर मैं बनाने वाला था पेल्ट आर्मर, इसके लिए चाहिए लेदर। लेट्स गो, बना लेते हैं यार। चलो पेल्ट आर्मर यहाँ पे बन के रेडी है, इसको मैंने इन्वेंटरी में धर लिया। एंड अपना जो पुराना आर्मर है वो 25 का डिफेंस, 70 हेल्थ है इसकी। इसकी हेल्थ डबल है भाई, 70 से 140। एंड ये डिफेंस थोड़ा सा कम ही है ना, डिफेंस थोड़ा सा ज़्यादा है भाई। ये यहाँ पे 25 है, यहाँ पे 35, मतलब 10 डिफेंस ज़्यादा है। अच्छी चीज़ है यार। पुराने वाले को डिस्कार्ड करते हैं, नए वाले को इन्वेंट्री में डाल लेते हैं, ठीक है। और मैं हेलमेट वगैरह बना सकता हूँ क्या, एक बार वो भी चेक कर लेता हूँ यार। यहाँ पे फेदर्ड हेयर बैंड बना लेते हैं यार। इसको बनाने के लिए मुझे जो सामान चाहिए सारा का सारा है मेरे पास, तो बना लेते हैं, ठीक है। चलो तो हेलमेट भी बन के रेडी है एंड इसको भी अपने सर पे डाल लेता हूँ, ठीक है। चलो ऑलरेडी जा चुका है ये। तो मेरे ख्याल से और कोई भी चीज़ें बनाने लायक नहीं है। और गाइज मैं सोच रहा हूँ क्यों ना अगर हम लोग को पैनकिंग को या फिर अजरूबी को पकड़ना है तो क्रॉसबो बना लिया जाए, ठीक है। क्योंकि गाइज क्रॉसबो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है अपने ओल्ड बो से, ठीक है। अपना ओल्ड बो इतना पावरफुल नहीं है, लेकिन अपना जो क्रॉसबो है ना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एंड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाले है। क्योंकि इसका अटैक देखो 280 और अपना जो ओल्ड बो है ना उसका अटैक देखो 65, मतलब 4 से 5 गुना ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। तो हम लोग बनाएंगे एक क्रॉसबो, उसके लिए मुझे अपना लेवल अप करना पड़ेगा, बस एक लेवल बढ़ाना है, ठीक है। तो फटाफट से जाके काफ़ी सारे पैल्स को पकड़ूंगा एंड मेरा लेवल अप करूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले रात हुई है, फटाक से सो जाता हूँ। ओ भाई साहब, मैं यहाँ पे अपना लेवल अप करने के लिए आया था, लेकिन ये देखो यहाँ पे दो मेमोरिस्ट की फाइट चल रही है। तो क्यों ना भाई हाथ मार लिया जाए। लेकिन मेगा गाय का स्पेयर में नहीं आएगा यार, कौन सा गाय का स्पेयर है ये? मेगा मेगा में तो मुझे नहीं लगता आएगा, लेकिन स्टिल ट्राई करके देखते हैं यार क्या ही कर सकते हैं। हाँ इतना अच्छा मौका नहीं छोड़ना भाई, काफ़ी प्यारा मौका है मेरे पास और ये मौका मैं हाथ से नहीं जाना देना चाहता। भाई साहब दोनों की हेल्थ काफ़ी कम हो चुकी है यार। <laughs> आ, एक और अटैक भाई, एक और अटैक, और इसने भी उसके ऊपर कर दिया और कम हेल्थ इसकी हुई, ठीक है। अरे यार मेगा में तो नहीं आएगा, इसके अंदर कुछ मिला है क्या मरने के बाद? ओ भाई साहब हाई क्वालिटी मिला है कुछ तो मुझे। अरे तेरी भैंस की टांग, जा भाई ब्रॉन्चर दिखा दी इसको, इसकी ऐसी की तैसी। मेरे पास वैसे काफ़ी अच्छा मौका था इसको पकड़ने का, लेकिन मेरे पास अगर कोई अच्छा सा स्पेयर होता ना तो मैं पकड़ सकता था मैमोरिस्ट को, पता है। वेल गाइस तो तुम्हारे भाई ने करी है मेहनत, करी है थोड़ी सी ग्राइंड एंड ग्राइंड करके मैंने अपना जो लेवल है ना वो थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया है। मैं हो चुका हूँ तेरह लेवल का, और तेरह लेवल का होने के बाद चिलेट के सैडल अनलॉक हुए, और साथ साथ सबसे मेन चीज़ क्रॉसबो, इसको हम लोग को सबसे पहले अनलॉक करना है एंड इसको बनाना है गाइस, ठीक है, क्योंकि क्रॉसबो भाई काफ़ी तहलका चीज़ है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चीज़ है इस गेम के अंदर। इसको बनाने के लिए चाहिए वुड, स्टोन, इंगोट, नेल्स। तो मुझे चाहिए पाँच नेल्स और पाँच नेल्स मैं यहाँ से फटाफट से बना लेता हूँ, ठीक है। वेल, तो पाँच नेल्स यहाँ पे बन के रेडी है। और मुझे क्या क्या चाहिए, मुझे चाहिए थोड़े से स्टोन। तो स्टोन की दिक्कत नहीं यार, मेरा वाला जो ये है ना, जो भी है, इसने काफ़ी सारे यहाँ पे स्टोन तोड़े भाई, ये देखो। <laughs> भाई साहब इतने सारे, मुझे नहीं लगा था यार इतने सारे तोड़ लेगा ये। चलो ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ पे एक चेस्ट बना लेता हूँ ताकि हम लोग स्टोन को यहीं से कलेक्ट करके यहीं पे स्टोर कर सके। तो चेस्ट बन गई है एंड इसके अंदर मैं डालता हूँ सारे के सारे स्टोन जो मैंने अभी कलेक्ट करे। और गाइज अगर मुझे क्रॉसबो बनाने हैं तो अभी मुझे चाहिए इंगोट, टोटल टेन इंगोट चाहिए और टेन इंगोट बनेंगे ट्वेंटी ओर से। तो मुझे टोटल ट्वेंटी आयरन ओर चाहिए भाई, और आयरन ओर मुझे मिलेंगे थोड़े से आगे जाके, तो फटाफट से तोड़ के लाता हूँ, ठीक है। वैसे गाइज मैं थर्टीन लेवल का हो चुका हूँ एंड मेरे पास एक स्टैट पॉइंट आ चुका है, तो स्टैमिना बढ़ा लिया जाए, ठीक है। ओके, तो मैं मैमरुस्ट के पास वाला जो आयरन ओर मैंने तोड़ा था, यहाँ पे वापस से आयरन आ चुका है। और ऊपर देखो भाई साहब एक और नाइट विंग। वेल गाइज, तो मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे आयरन इंगोट कलेक्ट कर लिए हैं एंड अभी गाइज मैं एक पावरफुल वेपन बना सकता हूँ जिसका नाम है क्रॉसबो। तो लेट्स गो, इसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लग सकता है, हाँ हाँ जैसा मुझे लगा था। वेल गाइस, तो अपना जो क्रॉसबो है ऑलमोस्ट बन के रेडी है, इसको उठा लिया, मेरे इन्वेंटरी में डालता हूँ। लेकिन गाइस मैं एक चीज़ सोच के थोड़ा सा परेशान हूँ यार, क्या इस वाले क्रॉसबो को अपनी पुरानी वाली एरोज ही लगती है ना, या फिर अलग एरोज चाहिए इसके लिए? तो उसको चेक करने के अपना जो अपना जो ओल्ड एरो है ना, ओल्ड बो, उसको मैं फेंक देता हूँ, नए बो को इन्वेंट्री में ले लेता हूँ। एंड मेरे पास तीन बो है, ठीक है, हाँ। <laughs> चलो भाई उसी बो के साथ अपना काम बन जाएगा, मतलब उसी एरोज के साथ, ठीक है, जो कि एरोज हम लोगों को अपने इस वाले रेंज के अंदर मिलती है। ये देखो काफ़ी सारी मिल गई, ट्वेंटी थ्री मिल गई। वेल गाइस, तो हम लोग अभी टोटली रेडी है अजरूबी के साथ फाइट करने के लिए एंड उसको पकड़ने के लिए, ठीक है। लेकिन उससे पहले मेरे पास पैल्स पर कितने हैं एक बार चेक कर लेता हूँ, काफ़ी सारे, दिक्कत की बात नहीं है। और अभी मुझे बनानी है थोड़ी सी एरोज, और एरोज मैं बना सकता हूँ, ये रही एरोज, मैं बना लेता हूँ। यहाँ पे कितने एरोज बना लूँ, पचास, ठीक है, ठीक है, इतने से मुझे डेढ़ सौ एरोज मिलेगी, मुझे पता था। और थोड़ा सा ज़्यादा समय लगने वाला है तो वेट कर लेते हैं, ठीक है। ओके, तो गाइज मैंने यहाँ पे टोटल हंड्रेड एरोज बना लिए हैं और बाकी के जो एरोज है ना उसको ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। मेरे जो पैल्स है ना वो इसको बना लेंगे मेरे ख्याल से। और मैं अभी जाने के लिए बिल्कुल से रेडी हूँ अजरूबी को पकड़ने के लिए, ठीक है। लेकिन उससे पहले मेरे प्लेयर को भूख लगी है तो थोड़ा सा खाना खिला देता हूँ मेरे प्लेयर को भी एंड मेरे जो पैल्स है ना उनको भी, ठीक है। तो इतने फूड में मेरा काम चल जाएगा। और अभी हम लोग चलते हैं अजरूबी को पकड़ने के लिए, ठीक है, the one and only अजरूबी।
यहाँ से हम लोग टेलीपोर्ट करेंगे डायरेक्टली यहाँ पे, लेकिन वही तो गाइज यहाँ पे काफ़ी सारे पैल्स होते हैं ना, वो दिक्कत दे सकते हैं हम लोगों को, ठीक है, अटैक कर सकते हैं हम लोग के ऊपर। लेकिन अच्छी चीज़ तो यह है कि हम लोग के पास काफ़ी प्यारा वेपन है, अभी हम लोग एक दो शॉट में ही इनको मार सकते हैं, ठीक है। ये देखो भाई ये भिड़ गए साला, जा भाई <laughs> नाइट विंग दिखा दे अपना कमाल। अरे रिलोड हुआ, ये ले। ओ 111 का डैमेज भाई, क्या है ये भाई, ये एरो काफ़ी खतरनाक है बे। डॉज मारो भाई, मैं जा रहा हूँ दूर थोड़ा सा, ठीक है। <laughs> हाँ अभी रिलोड हो गया और ये पकड़ भाई साहब, काफ़ी प्यारा डैमेज मिल रहा है नहीं। और मैं अपने चिलेट को भी भेजूंगा, ठीक है, नाइट विंग की हेल्थ कम होने के बाद। भाई साहब क्या मार रहे यार ये लोग, भाई ये लोग मुझे मार ना दे यार गलती से। डॉज मारो, ओके आजा भाई प्लीज़, तू आजा चल। रिलोड मारा, ओ एक वैंड तुम्हारे भाई ने पकड़ लिया है, लेकिन <laughs> मर गया यार मैं। कोई बात नहीं भाई, वापस आके इससे बदला लूंगा अगर ये यहाँ पे दिखा तो। वेल, तो वापस मैं यहाँ पे आ चुका हूँ एंड वो वाला वैलरैम जा चुका है ना। चलो ठीक है, बढ़िया भाई, सारा का सारा सामान मैं अपना यहाँ पे उठा लेता हूँ, ठीक है डन, उठा लिया। क्या मैंने अपना आर्मर पहन लिया है? चलो पहन लिया है, दिक्कत वाली बात नहीं है। और भाई ये लोग मेरे से फालतू में पंगा क्यों ले रहे हैं यार सिंडिकेट लोग। ये लो भाई यहाँ पे थोड़े से और वैलरैम आ गए। <laughs> क्या यार भाई, जा ना भाई, मर ना तू उधर, क्यों पंगा ले रहा है फालतू में। अरे यार ये वेलरम काफ़ी घटिया लोग यार। और ये देखो यहाँ पे डेयर वुल भी है भाई, तो ये भी मेरे से फाइट कर सकता है यार नूबड़ा। ओ भाई साहब ये मुझे ऑलमोस्ट मार ही देगा यार। मेरे चिलेट को मैं वापस ले लेता हूँ भाई मेरी इन्वेंट्री में। चलो भाई जैसे तैसे बच बच के मैं थोड़ा सा ऊपर आ चुका हूँ उन वेलरम से दूर। एंड रात हो चुकी है, दैट्स वाई मैं थोड़ी सी जो ब्राइटनेस है ना उसको बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे एक है वुल पॉप, जो भी भाई वॉलीपॉप, इसको एक एरो मारता हूँ। ये ले एक और पकड़, डॉज मारो भाई, रिलोड करो। और ये पकड़े एक और, और मैं अपने चिलेट को भेजता हूँ, ठीक है, इसके ऊपर अटैक करने के लिए। क्या पता मेरा चिलेट इसको कम हेल्थ करने में मेरी मदद करे, वैसे कर ही देगा यार, आधी ऑलमोस्ट इसकी हेल्थ हो चुकी है, ठीक है। मार चिलेट, ओके लेट्स गो। ये पकड़, मैं भी अपने चिलेट की मदद करता हूँ इसको मारने में, ठीक है। चिलेट भाई तू मत मार यार, पूरा पूरा मार देगा अभी, मुझे ऐसा लग रहा है चिलेट। ये पकड़, और अभी आएगा क्या तू? मेरे ख्याल से आ जाना चाहिए अभी, अगर नहीं आया तो एक और आ, फेंकता हूँ मैं बॉल, दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो ठीक है भाई, एक लॉलीपॉप हम लोगों ने पकड़ लिया है, आई मीन वॉलीपॉप। <laughs> और चिलेट हम लोगों को कहाँ पे मिलेगा? आई I mean mean, अपना आजुरू भी यहाँ से सीधे सीधे।
चलो चलते अजरूबी के पास एंड फाइट लेते यार उसके साथ। मैं अपने पैल्स को खाना खिला लेता हूँ यार, क्या पता भाई उनकी हेल्थ वगैरह कम हो। वैसे है तो यार मेरी हेल्थ कम है और चिलेट की भी हेल्थ कम है, तो खाना खिला देता हूँ। जब तक मैं अजरूबी के पास जाता हूँ ना, मेरे पैल्स की पूरी की पूरी हेल्थ बढ़ जाएगी, समझ रहे हो ना मतलब, इसलिए मैंने उन लोगों को खाना खिला दिया। और भाई ये टोटल फाइट पानी के अंदर होने वाली है, समझ रहे हो ना मतलब। <laughs> अजरूबी कहाँ हो भाई तुम? अजरूबी होगा बिल्कुल यहाँ पे, चलते आगे फटाफट से। और भाई यहाँ पे एक और नया पैल है यार, कैल्पा नाम का, उसका हेड कहाँ पे? ये रहा हेड, ये पकड़, एक और पकड़ और आ जा चल। <laughs> आ जाएगा मेरे ख्याल से, अगर नहीं आया तो रिलोड करके ये पकड़ एक और, आ जा अभी। अब तो आ ही जाना चाहिए यार कैल्पा, अगर नहीं आए तो एक और पैल स्पेयर फेंकूंगा मैं तेरे ऊपर। ये पकड़ भाई, इसने मेरी हेल्थ कम कर दी यार नुबड़े ने। भाई कितने रुपए लेगा तू आने का, आना प्लीज़। <laughs> चलो भाई कैल्पा आ चुका है एक अपने पास। एंड अपना जो अजरूबी ना, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा यार कहाँ पे, क्या वो है क्या वो? ओ वही अजरूबी यार, डर लग रहा है थोड़ा सा, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं भाई, खाना खा लेता हूँ सबसे पहले एंड अपनी जो क्रॉस बो है ना उसको रिलेट कर लेता हूँ, ठीक है। और चलते हैं भाई सब आगे आगे, अजरूबी से फाइट लेते हैं और अपनी ब्रॉन्चेरी को भेजेंगे, ठीक है, उससे फाइट कराने के लिए। आजा चल भाई साहब, उसको शॉट नहीं लग रहा, पता नहीं क्यों। अरे भाई ये बहुत दूर है क्या? अरे यार यहाँ से मैं उसको शॉट भी नहीं कर सकता, क्या बात है यार। एक काम करता हूँ, नाइट विंग भाई जा मार उसको। ओके फाइनली फाइनली मैंने उसके साथ पंगा ले लिया है, ठीक है। हाँ नाइट विंग ने उसको थोड़ा सा डैमेज तो दिया है भाई, नो डाउट। और नाइट विंग को मैं वापस बुला लेता हूँ ताकि वो अभी यहाँ पे आए मेरे साथ फाइट करने के लिए, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा दूर था यार, पर उसी वजह से मैं उसके साथ फाइट नहीं कर पा रहा था। तो अभी ये मेरे क्लोज आ चुका है एंड अभी मैं उसको अपने क्रॉसबो से भी हिट कर सकता हूँ, ठीक है। ये पकड़ हेड शॉट भाई, लेकिन <laughs> सिर्फ तीन का डैमेज बैठ रहा है यार उसको। जा भाई नाइट विंग पेल दे इसको, और मैं भी अपने नाइट विंग की मदद करता हूँ मेरे क्रॉसबो से हिट करने में, ठीक है। और भाई साहब तेरह का डैमेज पड़ा था, तुमने देखा था क्या उसको अभी? और ये बबल है ना, पीछा करके मारते भाई, मुझे याद है। ये पकड़ भाई, अभी भी क्लोज नहीं आ रहा है यार, ये दूर जाके ही फाइट कर रहा है भाई नुबड़ा। आना तेरी भैंस के टांग तेरी, मेरी एरोज वेस्ट हो रही ना, वही तो ना। आजा क्लोज आजा। ये पकड़, तीन का डैमेज, आर यू सीरियस? अगर ऐसे ही तीन का डैमेज पड़ता रहा तो भाई इसको मारने में भाई तीन दिन लग जाएंगे मुझे। ये पकड़ <laughs> भाई, तीन का डैमेज। मेरा क्रॉसबो की हेल्थ कितनी है वैसे? ठीक है यार हेल्थ। और भाई ये वापस दूर चला गया ना, क्या सीन है यार, मुझे वापस से मेरे नाइट विंग को भेजना पड़ेगा उसके ऊपर। ओके भाई साहब चलो फाइनली उसने उसके साथ अगेन फाइट ले ली है और टेन परसेंट अजरूबी की हेल्थ जा चुकी है, ठीक है गाइज। वैसे मेरा नाइट विंग काफ़ी प्यारी फाइट दे रहा है यार उसको, लेकिन वो वाला जो अजरूबी है ना वो मेरे नाइट विंग की काफ़ी खतरनाक वाली हेल्थ लेके जा रहा है भाई। और मैं भाई इतना दूर हूँ ना कि मैं उसको एक भी एमओ हिट नहीं कर सकता, मतलब एक भी एरो हिट नहीं कर सकता, समझ रहे हो ना। ये देखो अगर मैं मारूंगा तो भाई हिट नहीं होगा उसको, मुझे अगर उसको मारना है तो पैल से ही मारना पड़ेगा, मतलब समझ रहे हो ना। ब्रॉन्चेरी भाई तू जा, तू कुछ कर पाएगा क्या? ओह मैं भी मार सकता हूँ भाई, बढ़िया यार। एक काम करता हूँ अपने ब्रॉन्चेरी को वापस बुला लेता हूँ और ये मेरे क्लोज आएगा मेरे ख्याल से। अगर मैं अपने पैल को वहाँ पे नहीं भेजूंगा ना तो ये मेरे पास आएगा। चलो भाई ये क्लोज आ रहा है धीरे धीरे, और इतना ज़्यादा क्लोज आएगा ना उतना मेरे लिए अच्छा है, ताकि मैं उसको मार सकूँ और उसको पकड़ने में मेरे पैल्स की मदद कर सकूँ, ठीक है। ये पकड़, सोलह का डैमेज भाई, हेडशॉट, बढ़िया चीज़ है। चलो ठीक है जा भाई अजरूबी, आई मीन ब्रॉन्चेरी, ये पकड़, ग्यारह का डैमेज भाई साहब, बढ़िया यार। आ, ये ले एक और पकड़, साढ़े ब्रॉन्चेरी की टेन परसेंट हेल्थ खा ली भाई उसने तो एक ही शॉट में। ये खा, सत्रह का डैमेज भाई साहब, बढ़िया रे। आ, ये पकड़, लेट्स गो, एक और पकड़ भाई, डॉज। अरे मैं अपने ब्रॉन्चेरी को मार रहा हूँ, लॉल। ये पकड़, दस का डैमेज और ट्वेंटी परसेंट इसकी हेल्थ जा चुकी है, ठीक है। डॉज मारो, ये पकड़ एक और, रिलोड, ये पकड़। <laughs> काफी तगड़ा वाला डैमेज पड़ा है बे भाई। ये वापस जा रहा है क्या नुबड़ा? भाई मत जा प्लीज प्लीज प्लीज। चलो थोड़ा सा तो ये क्लोज आ चुका है एंड ये एक वाटर टाइप का पहले ना, तो उससे मैं अपने चिलेट को भिड़ाऊंगा भाई। मेरा चिलेट भी एक वाटर टाइप का पहले और क्या पता मेरा चिलेट उसको काफ़ी तगड़ा वाला अटैक दे सके, डैमेज वगैरह दे सके। आ, हाँ मैप के मैप के अंदर मुझे यही जगह पे रहना है ताकि ये वापस ना चला जाए, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ज़्यादा पीछे गया तो ये नुबड़ा वापस पीछे चला जाएगा, ठीक है। रिलोड मारो, ओ आधी हेल्थ जा चुकी है भाई इसकी ऑलमोस्ट। ये पकड़, डॉज मारो उससे पहले, रिलोड, एक और पकड़ भाई सब, लेकिन वेस्ट कर दिया ना मैंने। ये पकड़, हेडशॉट, सत्रह का डैमेज भाई, लेट्स गो लेट्स गो. ये पकड़ एक और भाई साहब, एक और बार सत्रह का डैमेज और पूरी की पूरी आधी हेल्थ इसकी जा चुकी है, ठीक है। मतलब समझ रहे हो ना, आधे से भी ज़्यादा। और मैंने इसको ऑलमोस्ट पकड़ ही लिया है अभी, ठीक है। रिलोड, ये पकड़ एक और। और भाई साहब मेरा जो चिलेट है ना काफ़ी तगड़ी फाइट ले रहा है भाई इसके साथ, काफ़ी खतरनाक वाली। मुझे नहीं लगा था यार मेरे चिलेट इतनी खतरनाक इसके साथ फाइट करेगी।
ये पकड़ भाई साहब, थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा क्या मुझे? <laughs> ये पकड़ एक और, आधी हेल्थ जा चुकी है मेरे वाले चिलेट की। ये पकड़, रिलोड मारो, ये वापस आ रहे क्या पीछे? ये पकड़, ओ भाई साहब डॉज मारो, डॉज मारो। नाइट विंग को भेजना पड़ेगा अभी। जा भाई नाइट विंग, ये ले, डॉज मारा भाई, क्या डॉज मारा भाई मैंने, एक नंबर। हाँ डॉज भाई साहब, let's go let's go let's go. Thirty percent इसकी हेल्थ बाकी है, ठीक है। सेवेंटी परसेंट इसकी हेल्थ अभी खत्म हो चुकी है। ये पकड़ हेडशॉट। मैप के अंदर मैं वही लोकेशन पे तो हूँ ना, नहीं तो ये चला जाएगा भाई नूबड़ा। ये पकड़, ओके ट्वेंटी परसेंट हेल्थ है अभी इसकी मेरे ख्याल से, ट्वेंटी नहीं ज़्यादा है ट्वेंटी से। ये पकड़, आ, ये पकड़, पंद्रह का डैमेज भाई साहब, लेट्स गो। नाइट विंग भाई मरने की हालत में भाई, ब्रॉन्चेरी भाई जा। रिलोड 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 रिलोड, ये ले, लेट्स गो। डॉज मारो, ओके भाई साहब ये गुलाब के फूल <laughs> गुलाब के फूल नहीं भाई, गुब्बारे। डॉज मारो। मैप के अंदर में हाँ उसी जगह पे हूँ। लग गए भाई, लग गए, काफी खतरनाक वाले लगे भाई इस बारी। ओके वो रहा अजरूबी वहां पे सामने, हेल्थ उसके वापस से बढ़ गई यार, काफी बुरा लग रहा है भाई अभी मुझे, कसम से बता रहा हूँ भाई। सारा का सारा सामान उठा लेता हूँ मैं। ओ भाई सब क्या डॉज मारे मैंने, नहीं सारे के सारे पैच पिकअप कर लेता हूँ। भागो रे भागो भाई, क्या यार। चलो कवर में एक चीज़ है मेरे पास, अच्छी चीज़ तो ये है। जा भाई चिलेट, डॉज मारा मैंने, मैंने अपनी बो को मेरे हाथ में ले लिया, रिलोड मारता हूँ उससे पहले, और ये पकड़ नुबड़े भाई साहब, इसको वापस से पूरा मारना पड़ेगा यार भाई। मैं ट्वेंटी परसेंट हेल्थ पे उसको लाया था यार। <laughs> बुरा लग रहा है यार काफ़ी ज़्यादा। कवर में रहो, कवर में रहो। मेरे चिलेट की आधी हेल्थ हो चुकी है, ठीक है, लेकिन अच्छी बात तो यह है कि मेरी चिलेट काफ़ी प्यारा डैमेज दे रही है इसको। ओके भाई साहब इसकी काफ़ी ज़्यादा हेल्थ जा चुकी है। अरे अटक गया क्या? लॉल अटक, अरे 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 अटक गया क्या ये? अरे यार अटक गया था शायद ये, <laughs> मुझे लगा ये अटक गया है भाई। चलो ठीक है भाई, थर्टी थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट इसकी हेल्थ जा चुकी है वापस से, ठीक है। एंड मुझे कवर में रह रह के खेलना है भाई, क्या पता ये मुझे लास्ट टाइम की तरह एक ही अटैक में मार दे भाई साहब। मैं लिटरली इसके एक अटैक का भी नहीं हूँ भाई। चलो इसके बाद हम लोग भेजेंगे नाइट विंग को, ठीक है। हाँ कवर में रहो भाई, कवर में रहो, कवर में रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, समझ रहे हो ना। मतलब ये एक ही शॉट में मुझे मार दी भाई लास्ट टाइम की तरह। जा भाई नाइट विंग, दिखा दे अपना कमाल। कवर में रहो, ये पकड़, हाँ ये पकड़ एक और हेडशॉट। भाई मेरे पास सिर्फ और सिर्फ तीस एरो यार इस बारी। चलो ठीक है भाई, तीस एरोस में हो जाना चाहिए मेरे ख्याल से। ओके चलो भाई ठीक है, फोर्टी परसेंट इसकी हेल्थ अभी बाकी है, ठीक है। आ, ये पकड़ एक और, भाई मैं एरोज वेस्ट कर रहा हूँ यार। ये पकड़ एक और, भाई साहब संभल के संभल के, मैं इसको नहीं मारूंगा भाई, मेरे पैल के बीच में और इसके बीच में फाइट होने देता हूँ भाई, मैं कवर में रहता हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम है यार। भाई नाइट विंग मार यार इसको। चलो भाई आधी हेल्थ इसकी जा चुकी है और इस बार मैं भेजूंगा एकता डियर को, ठीक है। और मेरा नाइट विंग ऑलमोस्ट मरने वाला है, भेजता हुआ अभी एकता डियर को, और इसके बाद मैं भेजूंगा अपने ब्राउन चेरी को, ठीक है। वैसे इसकी ना फोर्टी परसेंट हेल्थ अभी बाकी है और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी थ्री एरोज है, ठीक है। कवर में जाओ भाई, कवर में जाओ, ये गुब्बारे काफ़ी ज़्यादा अनोइंग है भाई। ये पकड़ भाई, शॉट बचते बचते मतलब लगते लगते बच गया भाई मेरा शॉट इसको, उसका शॉट मुझे। <laughs> क्या बोल रहा हूँ भाई मैं, कवर में रहो। चलो भाई ठीक है भाई, कवर काफ़ी प्यारा मिला यार मुझे इस बारी। तीन का डैमेज पड़ता है यार अगर दूर से मारूंगा तो। <laughs> कवर में रहो, कवर में रहो भाई, कवर में रहो। हाँ ये गुब्बारे यार, छी भाई। वापस से चलते हैं कवर में। मेरे एकता डियर की भी आधी हेल्थ जा चुकी है, लेकिन अच्छी बात तो ये है ना कि अजरूबी भी ट्वेंटी हेल्थ पे, ठीक है। जाओ ब्रॉन्चरी, दिखा दे अपना कमाल भाई। सब पैल मेरे काफ़ी तगड़ा तगड़ा काम कर रहे हैं यार। भाई मुझे डर लग रहा था यार, मुझे लगा था कि अभी मैं मरा। मैं जा रहा हूँ वापस कवर में, ठीक है, मैं वापस कवर में जा रहा हूँ भाई। मैं मैं, मैं मरना नहीं चाहिए भाई, मेरे पहल मरे तो चलेगा, लेकिन मैं नहीं मरना चाहिए, मतलब मैं नहीं मरना चाहूँगा। चलो भाई एक पैस पर फेंक के देखते हैं, नहीं आएगा ये भाई, प्लीज़ आजा आजा। हो बॉस फर्स्ट किल, तुम्हारे भाई ने एक और पैल पकड़ा है जिसका नाम है अजुरोबी, एंड ये भी काफ़ी खतरनाक पैल है, ठीक है। जितना खतरनाक खतरनाक अपना ब्रॉन्च चेरी है उतना ही खतरनाक ये वाला अजुरोबी है। तो अपने पास दो काफ़ी खतरनाक खतरनाक पैल आ चुके हैं। एंड नेक्स्ट वाले एपिसोड में हम लोग डेफिनेटली मारेंगे पैन किंग को, ठीक है। ये साला लास्ट टाइम मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशान करा था ना, इस बार मैं इसकी खटिया खड़ी करूँगा, ठीक है। मेरा जो रिवेंज है ना वो कंप्लीट करूँगा। एंड साथ ही साथ मैं नेक्स्ट वाले एपिसोड के अंदर अपना जो अजरूबी जो हम लोगों ने अभी पकड़ा है ना उसको भी टेस्ट करूँगा पैन किंग के ऊपर या फिर अलग अलग पैस के ऊपर, ठीक है। तो हम लोग पैन किंग को पकड़ेंगे नेक्स्ट वाले एपिसोड के अंदर। तो गाइज ये वाला एपिसोड आप लोगों को कैसा लगा ये तुम लोग मुझे कमेंट में जरूर से बता देना। आई होप आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगा हो। अगर लगा हो तो एपिसोड को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से ऐसे ही नए नए मजेदार धमाकेदार गेम प्ले वीडियो में। तब तक के लिए tata bye bye, take care guys, good bye gamers.